राधे राधे दोस्तों, हमारी आज की जानकारी है, सोते समय सिरहाने इन दस में से एक चीज रखने से मिलेगी सफलता वास्तुस और जोतीस के अनुसार कुछ वस्तुओं को सिरहाने रखकर सोने से जहां सारेरिक और मानसिक शेहत में फायदा मिलता है वहीं सोबाग के जागरित होने के साथ ही धन सम्रिद्धी के योग भी बनते हैं आओ जानते हैं कि कौन सी सुब दस चीजें रखने से चमक जाती है किसमत नमबर एक, पानी का लोटा आप अपने सिरहाने तांबे के लोटा में पानी भर कर रखें और सुबह उसे किसी पेड़ पौधे में डाल दें ऐसा करने से सेहत में लाब मिलता है नमबर दो, चाकू ऐसा कहा जाता है कि यदि आप या बच्चे सोते समय सपने में चोग कर उठ जाते हैं या डरावने सपने आते हैं तो उनके तकिये के नीचे चाकू, कैंची या लोही की कोई वस्तु जरूर रखें नमबर तीन, लहसुन लहसुन को सवभागे का प्रतीक माना जाता है यदि आप लहसुन की कुछ कलिया अपने तकिये के नीचे रख कर सोते हैं तो आसपास सकरात्मक उर्जा का संचार होगा और अच्छी नीद आने में मदद मिलती है उसे जेब में रख कर सोने से भी सकरात्मक उर्जा का संचार होता है नमबर चार, सौंफ तकिये के नीचे सौंफ रख कर सोने से राहु दोस्त समाप्त हो जाता है इस से बुरे सपनों में भी राहत मिलती है और मानसिक परेशानिया से सुटकारा मिलता है नमबर पांच हरी इलाइची सौंप के अलावा तक्ये के नीचे हरी इलाइची रखकर सोने से ब्यक्ति को गहरी नीद आने में मदद मिलती है नमबर छे दूद रविवार को सोते समय एक गिलास में दूद भरें और दूद से भरे इस गिलास को सिरहाने रखकर सो जाएं गिलास रखने रखते वक्त साधानी रखें ताकि नीद में आपके हाथ से दूद गिर न जाएं सुबह उठ करने ते कर्मों से निवरित हो जाएं इसके बाद इस दूद को ले जाकर किसी बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दें साधर अभिवार तक यह उपाय करने से आपके धन संबंदे समस्याएं दूर होगी नमबर साथ सिक्का अगर आपको किसी रोग ने घेर लिया है तो सोते समय अपना सिरहाना पूरो दिशा की ओर रखें वहीं अपने सोने वाले कमरे में एक छोटी कटोरी में सेंदा नमक एक रुपए का सिक्का रखें आपकी सेहत दुरुस्त होंगी नमबर आठ मूली जब जन पत्री में राहु कुंडली के पाँचवे घर में हो और संतान सुख में कठनाई आ रही है तो ऐसी स्तिती में 40 दिनों तक पाँच मूली पत्नी के सिरहाने रखें और सुबह मूली को सिव मंदिर में रखा हैं इससे संतान प्राप्ती की संभावना बढ़ेगी इस उपाय से डरावने सपने आना भी बंद हो जाते हैं नमबर नौ सुगंदित फूल सोने के पूर तकिये के पास सुगंदित फूल रख कर सुएं इससे सुक्र का प्रभाव बढ़ता है और नीद अच्छी आती है चमकाने वाला उपाय भी है नमबर दस आभूशड सोते समय यदि आप अपने सिरहाने के नीचे सोने अत्वाचांदी का आभूशड रख कर सोते हैं तो इससे मंगल दोस दूर रहता है तथा इसके सुब प्रभाव मिलते हैं धन्यवाद